तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं RT-pcr test कैसे किया जाता है और जो कोविड-19 टेस्ट होता है वो RT-pcr के थ्रू ही क्यों इतना कंफर्म माना जाता है, एंटीबॉडी टेस्ट को उतना महत्व क्यों नहीं दिया जाता, क्यों RT-pcr को ही हम कंफर्मेटरी टेस्ट मानते हैं फॉर कोरोना के लिए। तो इस वीडियो में सारे डाउट आपके क्लियर होने वाला है। उसके पहले रिक्वेस्ट है कि जो लोग पहली बार चैनल को देख रहे हैं, चैनल के साथ जुड़े नहीं अभी तक, वो लोग फ्री में चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा शेयर करना कि उनको भी ये जानकारियाँ मिलती रहे। तो चलिए हम बात करते हैं RT-pcr के बारे में। तो दोस्तों उसके पहले ये समझ लो आप लोग कि DNA से RNA बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। लेकिन जब RNA से DNA बनाना होता है तो उसको हम बोलते हैं, सीधा उल्टा हो जाता है, RNA से DNA उसको हम बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। क्योंकि DNA से RNA बनाना इजी है तो इसलिए पहले DNA से RNA हम बना लेते हैं तो उसको ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। लेकिन RNA से अगर उल्टा DNA हमको बनाना हो तो उसको हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। और जब कभी भी किसी बीमारी का अगर सही पता लगाना हो, सही जानकारी लेना हो, तो उसके लिए हमें DNA की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जहाँ पे हम कोविड-19 टेस्ट की बात करेंगे दोस्तों, तो कोविड-19 में आप जो देखोगे कोविड-19 का जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो RNA होता है, यानी कि कोविड-19 में DNA होता ही नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में हमें PCR की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि RT-pcr की ज़रूरत पड़ती है। तो यह टेस्ट करने के लिए हमको जब कोविड-19 से हमारे पास जब RNA मिलता है तो उस RNA को सबसे पहले हम DNA में कन्वर्ट करते हैं। और जब RNA से DNA बोलते हैं तो उसको बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, यानी कि उसको ही बोलते हैं हम RT, यानी कि RNA को DNA में कन्वर्ट किया गया तो उसको हम RT बोलते हैं। और जो PCR होता है दोस्तों वो होता है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, यानी कि RT-pcr, यानी कि reverse transcription polymerase chain reaction इसका पूरा नाम होता है। और इसके थ्रू दोस्तों हम जो कोविड-19 होता है उसका टेस्ट करते हैं। अब बात करेंगे ये टेस्ट होता क्या है। दोस्तों जब कभी भी कोई भी नई बीमारी अगर आती है तो सबसे पहले उस बीमारी को उसके DNA से हमें ये पता लगाया जाता है कि उसके DNA का स्ट्रक्चर कैसा है, उसकी पहचान किया जाए। तो सबसे पहले कोई बीमारी से उसकी पहचान किया जाता है। सेम उसी तरह से जब कोविड-19 आया था तो उसकी पहले पहचान किया गया था DNA के थ्रू। तो DNA उसमें था नहीं, उसका RNA था। तो RNA को हमने DNA में लेबोरेटरी में कन्वर्ट किया गया और कन्वर्ट करके उसका DNA का एक स्ट्रक्चर पता किया गया कि इस तरह से अगर दिखेगा तो ये कोविड-19 का वायरस है। और ये जो इमेज है काफ़ी सार्वजनिक किया गया, सारे लोगों को पता था कि कोविड-19 का जो DNA structure होता है वो कैसे होता है। तो जब लेबोरेटरी में जब RT-pcr test किया जाता है तो इसके थ्रू दोस्तों जब RT-pcr test होता है तो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के थ्रू जब हम ये टेस्ट करते हैं तो करने के बाद से हमारे पास एक इमेज आती है जो माइक्रोस्कोप के थ्रू हम देखते हैं वहाँ पे, और देखने के बाद से जो इसका जो कोविड-19 का जो DNA का जो स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर के थ्रू हम आइडेंटिफाई करते हैं कि अगर वो ओरिजिनल DNA की तरह यानी कि RT-pcr test में अगर कोविड-19 का स्ट्रक्चर की तरह अगर स्ट्रक्चर इसमें दिख रहा है तो हम ये कंफर्म करते हैं कि इस पेशेंट को जो कोविड-19 है वो हो चुका है। ये RT-pcr के थ्रू किया जाता है, क्योंकि अगर आप एंटीबॉडी टेस्ट में देखोगे तो उसमें ये सब सुविधा नहीं होती है और जल्दी ही रिपोर्ट मिल जाता है। और RT-pcr का जब आप रिपोर्टिंग कराने जाते हो तो देखते हो आपको 2 दिन का टाइम लग जाता है। क्यों? क्योंकि इसी चेन रिएक्शन को पूरा करने के लिए इतना लंबा टाइम जाता है। क्योंकि जब हम कोविड-19 के लिए पेशेंट का सैंपल लेते हैं, उसके नाक से या गले से जब हम सैंपल लेते हैं तो वो सैंपल लेके लेबोरेटरी में जाते हैं, तो जाने के बाद से पहले उसमें RNA होता है, उस RNA को हम DNA में कन्वर्ट करते हैं, जिसके लिए टाइम जाता है। और फिर DNA से उसके बाद से फिर हम PCR के थ्रू उसको कन्वर्ट करके ये चेक करते हैं कि पेशेंट को एक्चुअली में कोविड-19 हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये सारा प्रोसीजर होता है RT-pcR का। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया हो। अगर कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट करना, कमेंट करके बताना मुझे, मैं उसको क्लियर कर सकता हूँ। आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।